हेलो, इस वीडियो में आप देखने वाले हैं class 10th के Chapter 6 को, जो कि है लाइफ प्रोसेसेस। इसमें डिफरेंट प्रोसेसेस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उससे पहले आपको ये दो वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, जब ये चैप्टर के नाम में है तो आपको पता होना चाहिए कि लाइफ क्या होता है और लाइफ प्रोसेस, तभी आप समझ पाएंगे। ये वर्ड आपके क्लास 6 में ही है, तो क्लास 6 में आपने लाइफ को समझ लिया है। अब लाइफ प्रोसेसेस क्या होता है ये भी क्लास 6 में एक्चुअली है। आपको वहाँ बताया गया है कि लिविंग कोई सब्सटेंस है या नहीं है, इसके कुछ पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कुछ क्राइटेरिया हैं जिसके बेसिस पे आप बताते हैं कि ये लिविंग है और दूसरा नॉन लिविंग है। तो कुछ प्रोसेसेस मैंने यहाँ लिखे हैं, आप इनको देखें और याद करें कि क्लास 6 में भी आपने ऐसा पढ़ा है कि जो लिविंग होते हैं वो ग्रोथ करते हैं, वो डाइजेशन करते हैं, यानी कि Nutrition उनके अंदर में होता है, Nutrition का प्रोसेस, रेस्पिरेशन करते हैं, सर्कुलेशन होता है उनके बॉडी में, एक्सक्रीशन होता है और रिप्रोडक्शन होता है। तो इस चैप्टर में आप देखने वाले हैं डाइजेशन, रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन और excretion, not only in animal बल्कि आप प्लांट्स में भी इसको पढ़ेंगे इस चैप्टर में। रिप्रोडक्शन एक सेपरेट चैप्टर में दिया हुआ है class 10th में, जो कि, अ, काफ़ी बड़ा चैप्टर है, तो वो एक सेपरेट चैप्टर में पढ़ेंगे आप लोग। ग्रोथ की बात भी, अ, अलग चैप्टर में की गई है, इसमें कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन और, अ, आपका इससे पहले क्लासेस में आप लोगों ने एंडोप्ला-, एंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में पढ़ा हुआ है, तो वो सब ग्रोथ में आता है। सो लाइफ प्रोसेसेस की जो प्रोसेस, अ, लाइफ प्रोसेसेस में ये सब जो प्रोसेस हैं इनको आप इस चैप्टर में देखने वाले हैं, तो एक एक करके समझेंगे। सबसे फर्स्ट आपका Nutrition है। सबसे पहला टॉपिक अगर आप अपने एनसीईआरटी में देखें तो Nutrition है। तो Nutrition दो तरह का होता है, autotrophic nutrition, heterotrophic nutrition. जब Nutrition की बात होती है तो ऑब्वियसली आपको न्यूट्रिएंट क्या होते हैं ये भी पता होना चाहिए। तो न्यूट्रिएंट और Nutrition ये सब वर्ड्स आपके ऑलरेडी चैप्टर, अ, सॉरी class 10th में, सॉरी class 7 में आपका डिस्कशन हो चुका है। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया है class 7 का जो ये फर्स्ट चैप्टर में जहाँ पे न्यूट्रिएंट और Nutrition की, अ, डिस्क-, डिस्क्रिप्शन हुई है, वो आप लोग वहाँ पे देख लें। अगर इस वीडियो में मैं उसको भी इंक्लूड करती हूँ तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, <clears throat> इसलिए autotrophic nutrition तो photosynthesis प्रोसेस के द्वारा होता है, यानी कि जो भी ऑटोट्रॉफ्स होते हैं वो photosynthesis करते हैं। और photosynthesis का सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है रॉ मटेरियल, कि आखिर photosynthesis यानी कि फूड बनाने का कार्यक्रम स्टार्ट करने के लिए आपके पास रॉ मटेरियल क्या-क्या होना चाहिए, यानी प्लांट्स ये ये रॉ मटेरियल्स यूज़ करते हैं। अब ये नाम आपने class 7 में ही सुन लिया है, कहाँ से आता है ये भी उस वीडियो में मैंने डिस्क्राइब किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे डिस्कशन नहीं करूँगी। आपको जानना है यहाँ पे कि आखिर photosynthesis होता कहाँ है। ऑप्शन में आपको अगर मान लीजिए ऑप्शनल क्वेश्चन आता है तो ये है आंसर क्लास 6 के लेवल का, ठीक है, ये क्लास 6 के लेवल का आंसर है इन लीफ। photosynthesis कहाँ होता है तो आप बताते हो इन लीफ। तो ये गलत नहीं है, बट अगर आप class 10th में हो तो आपको ये नाम पता होना चाहिए। क्लास 9th में ही ऑलरेडी सेल का डिस्क्रिप्शन हो चुका है, cell the fundamental unit of life वाले चैप्टर में। तो क्लोरोप्लास्ट बताइए, आपकी जो photosynthesis होता है वो क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है। In green parts of plant आप कहते हो बहुत बार, तो ये सेवन्थ क्लास का, सेवन, सेवन्थ स्टैंडर्ड का आंसर है। तो आपके ऑप्शन में इनमें से अगर तीनों ही अगर दिया हो तो आप क्लोरोप्लास्ट चुनें, और अगर ऑप्शनल ना हो क्वेश्चन, आपको लिखना हो तो आप लिखें क्लोरोप्लास्ट में होता है। क्लोरोप्लास्ट अब क्या है, जिसके अंदर chlorophyll पाया जाता है। chlorophyll वर्ड भी क्लास 6 में ही डिस्कशन हो गया है, तो आपको पता होना चाहिए क्लोरो, क्लोरोप्लास्ट क्या होता है। एक बार मैं रिवाइज़ करूँगी कि जो सेल चैप्टर आपने पढ़ा है उसमें आपको पता है कि जो प्लांट सेल होता है उसका शेप फिक्स्ड है, क्योंकि उसके पास सेल वॉल है सेल मेम्ब्रेन के बाहर, इसलिए ये जनरली रेक्टेंगुलर शेप में हम बनाते हैं इसको। आप देखते हैं कि जो प्लांट सेल होता है उनके वैक्यूल बहुत बड़े से होते हैं, पूरा आधा से ज़्यादा जगह वो घेर के बैठे हुए हैं, और बेचारा न्यूक्लियस कहीं दुबक के एक कोने में बैठा रहता है। और ये साइटोप्लाज्म है जिसको आप डॉट डॉट करके शो करते हैं। विदाउट डॉट अगर आप डायग्राम बना रहे हैं इसका मतलब ये है कि आप एक डेड सेल बना रहे हैं। डायग्राम बनाने का ये तरीका है कि आप जब भी डायग्राम बनाएं तो साइटोप्लाज्म में डॉट शो करें, so that it can indicate that the cytoplasm is leaving, the cell is leaving. Okay, so ये हुआ आपका एक जनरल स्ट्रक्चर प्लांट सेल का, जिसमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल हैं इसके साइटोप्लाज्म में, और उसी में एक सेल ऑर्गेनेल होता है जो कि ऐसा कुछ इलिप्टिकल शेप का होता है, और ये होता है क्लोरोप्लास्ट। ये क्या है? ये है क्लोरोप्लास्ट, जिसके अंदर में chlorophyll होती, होता है, और इसी chlorophyll का सारा रोल है photosynthesis में। तो क्लोरोप्लास्ट कहाँ होता है? साइटोप्लाज्म में होता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे डिस्कशन करते हैं कि आखिरकार ये जो अपने कंपोनेंट्स थे, जो रॉ मटेरियल्स थे, जो, जो रिक्वायरमेंट्स थे प्लांट्स के, वो करते क्या हैं, क्यों रिक्वायरमेंट हैं वो प्लांट्स के photosynthesis के लिए। तो ये पता चलेगा हम लोग का इस इवेंट को डिस्कस करते हुए कि कौन-कौन से इवेंट photosynthesis में होते हैं। सबसे पहला आपका दिया है absorption of light energy by chlorophyll. तो यानी आपको पता चल गया कि जो इन रिक्वायरमेंट्स में एक chlorophyll जो एक कंपोनेंट था, ये किस लिए है? ये एब्जॉर्प्शन के लिए है, ठीक है, ये लाइट एब्जॉर्ब कर रहा है, sunlight. नाउ अब sunlight क्या हो, क्या काम है उसका? इसको पहले केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। Conversion, conversion of light energy to chemical energy, और वो केमिकल एनर्जी का यूज़ होता है splitting of water molecule into hydrogen and oxygen, ठीक है, उसको हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तोड़ दिया जाता है। किसको तोड़ दिया जा रहा है भाई? वाटर को ब्रेक किया जा रहा है, वाटर स्प्लिट किया जा रहा है, वाटर को आप ब्रेक कर रहे हो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। एक्चुअली ये मॉलिक्यूल फॉर्म में नहीं होता है। आपने class 9th में मॉलिक्यूल, आयन, कंपाउंड ये सब वर्ड पढ़ लिया है। तो ये जो स्प्लिटिंग होती है ये मॉलिक्यूल फॉर्म में नहीं होती है, बट इस लेवल पे आपको class 10th लेवल पे आपको, अ, लिख दिया गया है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में टूटता है। हायर क्लासेस में आप पढ़ेंगे कि ये जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं ये आयन फॉर्म में होते हैं। नाउ दूसरा स्टेप आपका क्या हो गया कि स्प्लिटिंग की जा रही है वाटर, अ, मॉलिक्यूल्स की। थर्ड स्टेप आपका है कि reduction of carbon dioxide to carbohydrate, यानी कि ये जो फूड है, आप जानते हैं पहले से class 7th में आप जान गए हैं कि photosynthesis का जो प्रोडक्ट है वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। प्लांट्स का फूड कार्बोहाइड्रेट है। यूज़ जो यूज़ नहीं हुआ है उसको स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करता है प्लांट, ये भी आप class 10th में ही पढ़ेंगे।
तो ये कार्बोहाइड्रेट कहाँ से बन के आ रहा है ये आपको पता होना चाहिए कि ये carbon dioxide से बन रहा है। मतलब दो चीज़ें आपको क्लियर हो गई यहाँ से। और इसमें से दो चीज़ और जान लीजिए आप कि जो कार्बोहाइड्रेट है वो कार्बोहाइड्रेट कहाँ से बन रहा है, वो कार्बोहाइड्रेट बन रहा है सी ओ टू से, ठीक है। यानी जो C O two carbon dioxide जो एक कंपोनेंट था उसका क्या काम हुआ, उसका बना फूड यानी कार्बोहाइड्रेट। और प्लांट ने लिया था एच टू यानी कि वाटर लिया था रूट से एब्जॉर्ब करके। इस वाटर का क्या हुआ, ये वाटर स्प्लिट हुआ है जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, तो ये वही ऑक्सीजन है जो कि रिलीज़ होता है एटमॉस्फेयर में आफ्टर photosynthesis. और हम कहते हैं कि वी एनिमल्स इनहेल ऑक्सीजन। जो heterotrophic nutrition फॉलो करते हैं वो सभी ऑक्सीजन लेते हैं। और आ, मैं यहाँ पे थोड़ा गलत हूँ अगर मैं हेट्रोट्रॉफिक ओनली कहूँ, नहीं, रेस्पिरेशन जो है प्रोसेस, रेस्पिरेशन जो है ये सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है, चाहे वो ऑटोट्रॉफिक हो चाहे हेट्रोट्रॉफिक हो, और सभी ऑर्गेनिज्म जो हैं वो ऑक्सीजन ही लेते हैं रेस्पिरेशन के दौरान। रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन ही यूज़ होता है ब्रेक डाउन के लिए फूड के और उससे एनर्जी रिलीज़ करने के लिए। तो आपको ये पता चला कि जो ऑक्सीजन रिलीज़ हो रहा है आफ्टर photosynthesis प्लांट्स रिलीज़ करते हैं, वो आता है एच टू ओ से, ना कि सी ओ टू से। आप सी ओ टू, सी ओ टू को भी जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पे ओ टू है इसके साथ में तो यही रिलीज़ हो जाता होगा, नहीं, ऐसा नहीं है, दिस इज़ रॉन्ग. ये आता है एच टू ओ से और कार्बोहाइड्रेट फॉर्म होता है सी ओ टू से। चलिए, तो ये आपके स्टेप्स हैं photosynthesis में। यहाँ से आपको पता चल गया कि आखिर वाटर जो एब्जॉर्ब हुआ उसका क्या काम हुआ, जो sunlight का ज़रूरत पड़ा था, जो रिक्वायरमेंट में sunlight था उसका क्या काम था, chlorophyll क्या करता है और carbon dioxide क्या चीज़ में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये बातें आपको यहाँ से क्लियर हुई। नाउ एक फिगर दिया हुआ है आपके बुक में, ये फिगर आपको थोड़ा समझ समझना चाहिए। stomata के बारे में आपने पहले ही सुना हुआ है, पहले के क्लासेस में जानते हैं, टाइनी पोर्स होते हैं सेल्स लीफ सरफेस पे, लेकिन आखिर ये कैसे होते हैं? आप अगर इसको एनलार्ज करके देखें, मैग्नीफाई मैग्नीफाई करके देखें तो आपको पता चलेगा कि ये कुछ ऐसे दिखते हैं। ये है स्टोमेटल ओपनिंग, ये जो है ये होता है stomata, यानी ये पोर है, छिद्र है ये। और इसके अराउंड में आप देख रहे हैं कि किडनी शेप के सेल दिख रहे हैं। किडनी को आप जानते हैं, class 7 में ही किडनी के बारे में, किडनी का स्ट्रक्चर आपने देखा है। तो किडनी शेप्ड जो ये सेल्स दिख रहे हैं स्पोर के अराउंड में, इसको कहा जाता है guard cell, ठीक है, या guard cell कहते हैं आप। तो ये है guard cell और इसमें आपको ये नन्हे नन्हे गोल गोल जो दिख रहे हैं ये है क्लोरोप्लास्ट, जहाँ के photosynthesis होना है। photosynthesis इसके अलावा और भी सेल्स में होता है, ऐसा नहीं है कि यहीं पे होता है। एक्चुअली ये जो guard cell है इसका भी क्लोरोप्लास्ट होता है। इस चीज़ को ही शो करने के लिए आपके बुक में यहाँ पे दिया हुआ है कि ये क्लोरोप्लास्ट है यहाँ पे। अदरवाइज़ आप इस, ये मेंटालिटी ना बनाएं कि केवल guard cell के ऊपर में photosynthesis होता है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये भी प्लांट सेल है, ये भी प्लांट सेल है, ये सब साइड में जो लगे हुए हैं ये सब प्लांट सेल ही होते हैं और सब सेल के अंदर में क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है और photosynthesis होता है वहाँ पे। इस डायग्राम में आपको सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ नोटिस करने वाली है ये ओपन और क्लोज्ड। जब ये guard cell स्वेल करता है, स्वेलिंग होती है जब इसमें, तो ये जो स्टोमेटल पोर है ये ओपन हो जाता है, ठीक है, ओपनिंग होती है। जब ये श्रिंक करता है, जब ये सिकुड़ता है, तो ये स्टोमेटल पोर जो होता है ये बंद हो जाता है, ठीक है। तो क्लोजिंग और, अ, ओपनिंग stomata का जो है वो डिपेंड करता है guard cell के स्वेलिंग एंड श्रिंकिंग पर। यानी कि guard cell क्या कर रहा है, जैसे गार्ड होता है गेट खोलता और बंद करता है, सेम उसी तरीके से stomata को कब ओपन करना है CO2 के रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। प्लांट को ज़्यादा रिक्वायरमेंट है CO2 की तो वो इस पोर को खोलेगा, यानी guard cell मोटे तगड़े हो जाएंगे और stomata पोर, स्टोमेटल पोर को ओपन कर देंगे। और जब CO2 की ज़रूरत नहीं है या फिर बहुत कम ज़रूरत है तो इसको उसके अकॉर्डिंग ही क्लोज़ किया जाएगा। नाउ एक फिगर दिया हुआ है आपके बुक में, इस फिगर को थोड़ा सा समझिए। ये क्या है? ये फिगर एक लीफ का है। आपको बिल्कुल अच्छा सा ये लीफ नहीं दिख रहा होगा क्योंकि आपको ये साइड्स दिखाने की कोशिश किया है कि ये जो इसके, इसका मिडरिब है और इससे निकले हुए जो साइड में होते हैं इन्हें वेन्स कहा जाता है। तो ये बहुत ही पतली पाइप होती हैं। आप अगर प्लांट के लीफ को लेके थोड़ा सा अगर हाथ से टच करके देखें तो ये गोल गोल आपको सिलेंड्रिकल आपको फील होगा कि ये पाइप है और इन्हीं पाइप में न्यूट्रिएंट्स का फ्लो होता है, मिनरल्स एंड वाटर का फ्लो होता है, ठीक है। तो जब आप सपोज़ करिए कि आपके पास एक लीफ है, मैं T.S. और l.s. जो आपके बुक्स में बार-बार फिगर दिया रहता है, मैं इसको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। सपोज़ करिए कि एक मैं लीफ बना रही हूँ, ये एक लीफ है आपकी। अगर आप सेक्शन कटिंग यानी कि आप अगर माइक्रोस्कोप में देखने जा रहे हो तो आप पतला पतला पीस काटते हैं किसी भी लिविंग पार्ट का, तो उसे कहते हैं सेक्शन। और अगर ये सेक्शन आप कट कर रहे हो इसके लेंथ वाइज, अगर आप ऐसे कट करके निकाले, इतना पोर्शन आपने निकाला, तो इसको कहते हैं l.s., इसको कहते हैं l.s यानी कि लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। अगर आप इसी को इस तरह कट कर रहे हैं 90 डिग्री पर, ठीक है, अगर इस तरह कट कर रहे हैं तो ये जो आपका सेक्शन होगा इसको बोलते हैं T.S यानी कि ट्रांसवर्स सेक्शन, ये होता है T.S. तो इस फिगर में क्या दिया हुआ है आप इसको समझिए। इस फिगर में ये आपका T.S दिया हुआ है, क्रॉस सेक्शन यहाँ से कट किया गया है आपका, ऐसे मिड रिब, मिड रिब के, ये जो मिड रिब है आपका, इसके 90 डिग्री पर कट किया गया है इसको। और वो जो सेक्शन है उसको माइक्रोस्कोप में जब आप देखेंगे तो वह एनलार्ज फॉर्म में ऐसा दिखेगा, ठीक है। ये सब जो पार्ट्स इसके शो किए गए हैं ये माइक्रोस्कोप में आपको ऐसा दिखता है, अगर आप लैब में जाएंगे तो आपको ये देखने को मिलेगा। जो ये सबसे बाहरी सरफेस होती है, कोई भी लीफ आप ले लीजिए, ये लीफ का ये ऊपर का पोर्शन है और इसके जस्ट अपोजिट नीचे का हिस्सा होगा। तो ये जो दो सरफेस है वो दो सरफेस इस डायग्राम में आपको अपर एपिडर्मिस और लोअर एपिडर्मिस के फॉर्म में दिख रहा है, यानी कि एक अपर बाउंड्री है, एक लोअर बाउंड्री है। इसको एपिडर्मिस कहा जाता है। जैसे आपकी बॉडी की स्किन है वैसे ही ये भी प्लांट का स्किन जैसा है, सबसे आउटर बाउंड्री है इसका। तो ये अपर एपिडर्मिस और ये लोअर एपिडर्मिस, बीच में बहुत सारे सेल्स होते हैं जिसके अंदर क्लोरोप्लास्ट भरा होता है और वो क्लोरोप्लास्ट हेल्प करते हैं photosynthesis में। सेल के बीच बीच में जो स्पेस है इसको एयर स्पेस कहा जाता है। और देखिए guard cell जो अभी मैंने stomata में बताया वो guard cell कहाँ पे होता है। ये सरफेस होगा, लीफ का सरफेस होगा। Stomata का आप डेफिनेशन जानते हैं, tiny pores on the surface of leaf. तो जब ये लीफ का सरफेस ये और ये है तो stomata भी यहीं प्रेजेंट होगा। देखिए जो ओपनिंग है, ये खाली जगह आपको दिख रहा है ये वाला, इस खाली जगह से एयर एक्सचेंज हो सकता है, इवन वाटर भी एक्सचेंज होता है। ट्रांस ट्रांसपीरेशन आपने पढ़ा हुआ है।
तो इसको गार्ड करने वाला ये होता है guard cell दोनों साइड, ये बीच में जो ओपनिंग है इसे stomata कहेंगे। तो ये सेक्शन आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर ये फिगर क्या बताना चाहता है, कहाँ का पार्ट है जो कि एनलार्ज करके दिखाया जा रहा है। इसके अलावा लास्ट में आपके बुक में भी दिया हुआ है ये इक्वेशन, तो इसको आप याद रखें। एग्ज़ाम में कई बार ये होता है कि कोई एक पर्टिकुलर चीज़ को हटा दिया जाता है और उसकी जगह में ए लिख दिया जाता है, कोई दूसरा चीज़ हटा के वहाँ बी लिख दिया जाता है और क्वेश्चन में बोल देगा write down what is A and B in the given equation. ठीक है, तो ये क्या है, ये होता है chemical equation. फर्स्ट Chapter में आपने chemical reaction, chemical equation, balancing ये सब पढ़ लिया है। तो chemical equation ये है photosynthesis का, और आपको पता है कि इस एरो के इस साइड में, लेफ्ट साइड में सारे रिएक्टेंट्स दिए होते हैं और ये आपका प्रोडक्ट इस साइड है। तो कार्बोहाइड्रेट, ये कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मूला है C six H twelve O six. ये कार्बोहाइड्रेट स्टार्च में कन्वर्ट होके स्टोर होता है। अगर आपको स्टोर करना है, अगर प्लांट्स, प्लांट्स को स्टोर करना है तो इसको स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करते हैं। और आप देख रहे हैं यहाँ पे ऑक्सीजन जो कि प्लांट का वेस्ट मटेरियल है, ये इसको रिलीज़ कर देता है एटमॉस्फेयर में और थोड़ा अमाउंट का वाटर रिलीज़ होता है photosynthesis के दौरान। तो ये ओवरऑल पूरा photosynthesis का chemical equation है और आपको पता है पहले से ही कि ये जो पूरा रिएक्शन है ये कहाँ पे होता है, ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर में हो रहा होता है। तो ये डिस्कशन था photosynthesis का, यानी कि autotrophic nutrition का। लाइफ प्रोसेसेस में आगे और भी जो हेडिंग्स हैं उन्हें भी हम समझेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। Until then keep shining.